कलर्स के पॉपुलर शो सिलसिला बदलते रिष्टों का अपनी आमेजिंग ट्विस्ट और टर्न से डियार्पीक लिस्ट में तेजी से उपर चड़ता नज़र आ रहा है हलाकि कुछ समय पहले लोगों को इसके कॉंटेंट को लेकर एतरास था लेकिन अब लोग शो में आ रहे हैं सस्पेंस को कही न कही नज़ाय करते नज़र आ रहे हैं खैर लेकिन शो में आने वाला है एक बेहदी अजीब मोर जब नंदनी और मॉली दोनों के पैरोतले जमीन खिसक जाएगे जी हाँ कुनाल का एक ऐसा कदम जिसे मॉली और नंदनी दोनों ही शोक्त हो जाएगे अगर शो की करिंट रेक की बात करे तो कुनाल घर छोड़कर जा चुका है मॉली और नंदनी का भी आमना सामना होता है मॉली के ताने से नंदनी भी शर्मसार होती है लेकिन मौली भी चौक जाती है जब पता चलता है कि घर छोड़ने के बाद कुनाल नंदनी के घर नहीं गया वहीं नंदनी भी यह जानकर हैरान हो जाती है कि कुनाल घर छोड़कर चला गया है लोग शौक्ट होते हैं कि कुनाल का कहीं किड्नैप तो नहीं किया गया और इसमें कहीं राजदीब का हाथ तो नहीं लेकिन फिर ये खुलासा होता है कि कुनाल का एक्सिडेंट हो गया है खै अब कहानी यहीं से एक नई दिशा की और मुर्ती है जब हॉस्पिटल में घायल कुनाल का नंदनी साय की तरह देख भाल करती है मौली अस्पताल पहुंचती है और ये देख कर दंग रह जाती है मौली को यह अहसास होता है कि नंदनी शायद उससे ज़्यादा कुनाल को चाहती है कहानी में टर्ण काफी चौकाने वाला है लेकि इसके बाद क्या न चाहते हुए भी मौली कुनाल को नंदनी के हवाले कर उसके जिन्दगी से दूर चली जाएगी वही कुनाल को भी एहसास होगा कि कहीं न कहीं वो दोनों की जिन्दगी से खिल रहा है और नंदनी और मौली के दुख का कारण वही है लेकिन इसके बाद कुनाल ऐसा क्या फैसला करता है क्या वो नंदनी और मौली में से किसी एक को भुला पाएगा या फिर कोई आर खतरनाक रास्ता अक्तियार करेगा खेजिन्दी और कुनाल तोनों कहीं न कहीं गिल्टी फिल तो करेंगे लेकिन उनका फैसला चौकाने वाला हो सकता है और इसके लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा अपकमिंग एपिसोड्स का प्लीज गिव और आपिनियन इन कॉमेंट सेक्शन बिलोग और सब्सक्राइब टूर चैनल